Hello my dear students, आज का जो टॉपिक है हमारा वो गामा फंक्शन है, लेकिन उससे पहले जो अपना लेक्चर वन था उसमें Beta फंक्शन के बारे में मैंने कुछ बताया था। पहले उसकी डेफिनेशन ली, फिर इसकी प्रॉपर्टी नंबर वन जो कि सिमेट्रिकल प्रॉपर्टी थी, सेकंड जो कि आपका प्रॉपर्टी नंबर टू जो थी आ, वो मैं एक बार लिख रहा हूँ, उस पी टू को एक बार अपन रिवाइज करेंगे और उसी को थोड़ा सा आगे कंटिन्यू करेंगे। फिर उसके बाद जो गामा फंक्शन है हमारा वो स्टार्ट करेंगे। प्रॉपर्टी नंबर टू मैं आप लोगों के सामने सोल्व कर चुका हूँ, बट मैं यहाँ फिर भी आपको बता रहा हूँ कि Beta ऑफ एम एन जो था वो था zero to infinity x to power n minus one plus one plus x to power m plus n, ठीक है। लेकिन इस जगह पर मैंने y use किया था, x की जगह मैंने y use किया था, ठीक है। यहाँ पर x की जगह मैंने y variable use किया था, तो ये प्रॉपर्टी हम कर चुके हैं। हम इस प्रॉपर्टी को ऐसे भी लिख सकते हैं, that that call be property number three. हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, Beta एम एन को, मतलब एम एन की जगह एन एम भी हम इसको लिख सकते हैं। तो आप यहाँ पर जीरो टू इन्फिनिटी, ये जो x to power n minus one है, क्योंकि यहाँ पर सेकंड नंबर पे n था तो n minus one, और इन दोनों का टोटल नीचे लिखा हुआ है, यानी कि मैं इस n को रिप्लेस m से भी कर सकता हूँ। यानी यहाँ पर हम इसको लिख सकते हैं m minus one upon one plus x to power m plus n d y, ठीक है। तो कुछ ज़्यादा कुछ नहीं किया मैंने, यानी कि जो n है उस n को आप m से रिप्लेस कर सकते हैं, नीचे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये सिमेट्रिक सिमेट्रिकल प्रॉपर्टी से लगा सकते हैं, तो Beta एम एन को आप ऐसे भी लिख सकते हैं और Beta एम एन को ऐसे भी प्रूफ किया जा सकता है। तो पी टू मैं प्रूफ कर चुका हूँ। P three that is last property, जो कि Beta फंक्शन की बात कर रहा हूँ, गामा फंक्शन में स्टार्ट करने वाला हूँ। और ये जो प्रॉपर्टी है उसको ट्रिग्नोमेट्री रिप्रेजेंटेशन मैं लिख देता हूँ, trigonometric trigonometry representation presentation of beta M N of beta M N.
यानी कि जो आपका Beta फंक्शन है उसको ट्रिग्नोमेट्री की फॉर्म में भी दिखाया जा सकता है। इस प्रॉपर्टी को हम प्रूव करेंगे जो कि आगे गामा फंक्शन में भी यूज होगी। तो ट्रिग्नोमेट्री प्रेजेंटेशन के बेनिफिट आपको आगे जाके मिलेगा। कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जिनमें साइन कोस की टर्म्स आती हैं और वो इंटीग्रेशन नॉर्मल वे में हो नहीं पाते हैं, लेकिन हम शॉर्टकट तरीके से उन क्वेश्चंस को बहुत आसानी से सोल्व कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले हमें उसके फॉर्मूले में पता होने चाहिए। तो इस ट्रिग्नोमेट्री रिप्रेजेंटेशन से आपको आगे की जो टॉपिक है गामा फंक्शन, वहां जाके इसका बेनिफिट मिलेगा और आप खुद फील करेंगे कि इनसे निकलने वाले नए फॉर्मूलेज, इनसे बनने वाले नए डेरिवेशंस की हेल्प से, नए कॉन्सेप्ट की हेल्प से हम कई इंटीग्रेशन को बहुत आसानी से कर सकते हैं। तो पहले मैं बात कर रहा हूँ प्रेजेंटेशन की, देखें, लेकिन डेफिनेशन तो आपको Beta फंक्शन की यूज करनी है यहाँ पर। By definition of beta function, by definition of beta function, beta function की डेफिनेशन आपने ऑलरेडी पढ़ रखी है। Beta m n zero to one x to power m minus one one minus x to power n minus one into d x. और आपको ये भी पता है m और n ग्रेटर देन जीरो होंगे, बोथ are positive, क्योंकि हमें ट्रिग्नोमेट्री रिप्रेजेंटेशन आपको करना है। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, कुछ सब्स्टिट्यूट करना पड़ेगा, कुछ मानना पड़ेगा, कुछ पुट करना पड़ेगा। Putting putting just a minute, x is equal to sine square theta. हम x की जगह क्या पुट करेंगे, साइन स्क्वायर थीटा। अगर मैं इसको डिफरेंशियल करता हूं, x का differential dx, sine square two sine theta into cos theta, और पूरे का डिफरेंशियल हो जाएगा डी थीटा। ठीक है, तो साइन स्क्वायर का होगा two sine theta, sine theta का कोस थीटा और थीटा का आपका डी थीटा लिख सकते हैं। इसी तरह से यहाँ पर आप इसको थोड़ा सा चेंजेस भी करें, यहाँ पर आप इसको लिख सकते हैं sine square theta is equal to x, ठीक है, sine theta is equal to root x, limit को निकालने के लिए क्योंकि लिमिट भी चेंज होगी, theta is equal to sine inverse root x. ये जो कंडीशन मैंने अप्लाई की है, ये कंडीशन आपको लिमिट निकालने में हेल्प करेगा, क्योंकि ये अभी क्वेश्चन x की फॉर्म में है। We can see function this integration given in variable x and we are changing x by theta, we are replacing x by theta. Theta को हम चेंज करेंगे, उसके लिए मुझे लिमिट भी इसकी चेंज करनी पड़ेगी। ठीक है, तो अब यहाँ पर इंटीग्रेशन, इसको अब इक्वेशन नंबर वन दे दीजिए यहाँ ऊपर की तरफ। आप पहले आप लिमिट को चेंज कर लीजिए। पहले हम बात करेंगे अपर लिमिट की। Okay, first of I am talking about upper limit. Upper limit के लिए सबसे पहले x की जो लिमिट है वो वन है। We can check x की लिमिट वन है। कहाँ रखेंगे ये वैल्यू? ये रखेंगे यहाँ पर। अपर लिमिट की बात कर रहा हूँ। जब हम x की जगह यहाँ पर वन रखते हैं तो theta is equal to sine inverse under root one. Under root का कोई इम्पैक्ट इस पर पड़ेगा नहीं, तो ये साइन वन हो गया। साइन में वन वैल्यू होती है पाई बाई टू की, यानी sine pi by two one, तो sine inverse one is equal to pi by two. Overall theta is equal to pi by two. कहाँ रिप्लेस करोगे आप? X equal to one की जगह इसे रिप्लेस करेंगे। सिमिलरली फॉर जिस तरह से आपने अपर लिमिट ली है वैसे हम बात करेंगे लोअर लिमिट की। ठीक है, लोअर लिमिट के अंदर आप क्या करेंगे, x की जगह जीरो पुट करेंगे। देखिए आपके क्वेश्चन के अंदर जो निम्नतम सीमा जिसे कहते हैं, ये लोअर लिमिट आपको दिख रही है। आपको रखना कहाँ है, आपको ये वैल्यू रखनी है इस जगह पर, x की जगह। तो theta is equal to sine inverse under root zero, वैसे भी ये जीरो ही हो जाएगा, साइन इनवर्स जीरो, और साइन इनवर्स जीरो जीरो होता है, या हम कह सकते हैं साइन जीरो की वैल्यू जीरो होती है। तो थीटा की वैल्यू यहाँ पर आप यूज करेंगे जीरो। ठीक है, थीटा की जगह आप यहाँ पर क्या यूज करेंगे, जीरो यूज करेंगे। तो हमारा जो क्वेश्चन है आपको दिखाई दे रहा है, हमारा जो क्वेश्चन है ऊपर डेफिनेशन जो आपको दिखाई दे रही है, हम उस डेफिनेशन की बात कर रहे हैं। इस डेफिनेशन के अंदर आपको x की जगह तो पुट करना है साइन स्क्वायर थीटा, और जहां पर लिमिट है इन लिमिट्स को हम चेंज करके pi by two to zero लिखेंगे। Now from equation number one हम इसको कंटिन्यू करते हैं। Now from equation number one, beta m n, theta की limit zero to pi by two, x की जगह आप क्या रख रहे हैं, साइन स्क्वायर थीटा, पावर अपने पास होगी m minus one, one minus x की जगह आप रखेंगे साइन स्क्वायर थीटा, और यहाँ पर n minus one, और ये जो dx है, ये dx है, इस dx की जगह आप रखेंगे two sine theta into cos theta d theta, two sine theta into cos theta and d theta. हमारा ऑब्जेक्ट क्या है, हम Beta फंक्शन को ट्रिग्नोमेट्री फॉर्म में कन्वर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, यानी कि इसे हम ट्रिग्नोमेट्री फॉर्म में भी प्रेजेंट कर सकते हैं। ठीक है, तो इसको थोड़ा कंटिन्यू करते हैं और आपको समझ में आएगा। Zero to pi by two जो ये आपके पास ऊपर की तरफ जो टू दिख रहा है, मैंने बस x की जगह वैल्यू पुट की है, टू को अंदर मल्टीप्लाई कीजिए। यहाँ पर देखिए जरा, sine two m minus two into theta, क्या कर रहे हैं आप, इस टू को इस टू को इससे और इससे मल्टीप्लाई करके बाहर निकालेंगे, मतलब ये अंदर ले जाएंगे या बाहर, जैसा भी आप चाहें। इसी तरह से सेकंड वाले में लिखेंगे one minus sine square theta cos square theta होता है एन माइनस वन, और बाकी रिमेनिंग टर्म्स जो आपके पास है वो है two sine theta into cos theta into d theta. ठीक है, अब एक काम करते हैं, ये जो टू आ रहा है आपके पास में, इस टू को हम बाहर कॉमन ले लेंगे, इसको थोड़ा क्लोज कर देंगे। ठीक है, और आप देखते हैं कि इसकी वैल्यू यहाँ पर वन वन गिवन है। अब आप इसको और सोल्व कीजिए, ये एज it is रहेगा zero to pi by two sine two to power m minus two into, यहाँ पर एंगल में थीटा है। सिमिलरली फॉर कॉस, ये जो टू आ रहा है कॉस में, इसको भी इन दोनों से क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई आपको करना पड़ेगा। तो ये हो जाएगा आपका two n minus two into theta, sine to power one है यहाँ पर theta and cos to power one यहाँ पर थीटा है, और ये हो जाएगा आपका डी थीटा। ठीक है, यहाँ तक आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब ये जो साइन थीटा का टर्म है एंड this term, इन दोनों का बेस सेम है, then power will be adding added, है ना। तो ये दोनों ऐड हो जाएंगे, इन दोनों को आप ऐड कर लीजिए, two zero to pi by two sine two m minus two plus one, क्योंकि साइड दोनों सेम है, साइन के साथ मैं वर्किंग कर रहा हूँ इन दोनों के साथ में, ठीक है, इन दोनों के साथ वर्किंग हो रही है। अब इसी तरह से इन दोनों के साथ इनकी पावर्स को हम ऐड करेंगे, cos two, just a minute, two n minus two plus one theta d theta. तो माइनस करने के बाद हमारे पास जो टर्म रहेगी sine two m minus one theta, क्योंकि यहाँ नेगेटिव, इसको दोनों को माइनस करेंगे माइनस आएगा, और cos two n minus one theta d theta. ठीक है, तो फाइनली ये ट्रिग्नोमेट्री पार्ट है, Beta को मैंने चेंज किया है। तो ओवरऑल आप लिख सकते हैं, हेंस हमने जो Beta है just minute, beta को एक नए फॉर्म में हमने चेंज किया, that is called trigonometry presentation, zero to pi by two sine two m minus one theta cos to power two n minus one into theta and d theta. ठीक है, तो ये जो पोर्शन है हमारे फर्दर आगे जब हम टॉपिक पढ़ेंगे गामा फंक्शन, तो वहाँ पर हम इसका यूज़ करेंगे। तो you should learn, इसकी हेल्प से हम और भी क्वेश्चंस यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो ये जो टॉपिक आपने भी पढ़ा है ये आपका Beta फंक्शन का रिमेनिंग पोर्शन था जिसकी बात मैं यहाँ पर कर रहा था। I hope आपको ये चीज़ समझ में आई होगी, इजीली अपन इसको इसमें प्रेजेंट कर सकते हैं। लेकिन आज का जो टॉपिक हमारा है वो है गामा फंक्शन, ठीक है ना। गामा फंक्शन की आ, कुछ बेसिक फंडामेंटल आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, ठीक है। गामा फंक्शन के डेफिनेशन, कुछ प्रॉपर्टीज आज आप डिस्कस करेंगे। Remaining properties, remaining parts and remaining questions वो हम नेक्स्ट जो आपके लेक्चर होगा उसमें हम डिस्कस करेंगे। और Beta फंक्शन की अभी सिर्फ प्रॉपर्टी डिस्कस करी है हमने और उसका डेफिनेशन यूज किया है, लेकिन उसके क्वेश्चंस अभी नहीं किए हैं। वो इसलिए नहीं करा रहा क्योंकि पहले हम गामा फंक्शन को पढ़ेंगे, फिर गामा के बाद में Beta और गामा में हम रिलेशन बनाएंगे, रिलेशन बनाने के बाद में हम क्वेश्चंस कर सकते हैं, क्योंकि दोनों कभी कभी क्वेश्चन इन दोनों पर बेस्ड भी होते हैं। So I am using definition first, definition of gamma function, ठीक है। जिस तरह से Beta की डेफिनेशन थी वैसे गामा की भी डेफिनेशन आपको समझनी है। अच्छा, Beta फंक्शन जो था वो प्रॉपर इंटीग्रेशन था, ये आपका इम्प्रॉपर इंटीग्रल की फॉर्म में काउंट होता है। तो I am using definition of gamma function, ध्यान से समझना। The gamma function gamma function denoted by denoted by gamma, ये इस तरह का जो सिंबल होता है वो गामा होता है, गामा एन। अच्छा, कई लोग इसको इससे बना लेते हैं, गलत है, ये रूट है, हमेशा इस तरह से बनाना, एक लाइन इस तरह से बनानी है, ये गामा का सिंबल होता है, ठीक है, थोड़ा ध्यान रखें क्योंकि गलती नहीं करें। अच्छा, गामा एक ये भी होता है स्मॉल में, ये गामा यूज नहीं करना है यहाँ पर, ठीक है। हमें क्या करना है, कैपिटल गामा यूज कर, मतलब ये जो जो बना हुआ है इसको कैपिटल गामा भी बोलते हैं। Gamma n is defined is defined by the improper integral. मैंने आपको एक नाम लिया था improper, improper integral, ठीक है, इनफाइनाइट आ रहा है यहाँ पर, इसलिए देखो गामा एन की जो डेफिनेशन है वो है जीरो टू इन्फिनिटी। अच्छा लिमिट क्या है, लिमिट में यहाँ पर आपके देखेंगे इनफाइनाइट आ रहा है, ठीक है ना। पिछले वाले में जीरो टू वन था या जीरो टू इन्फिनिटी, यानी कि लिमिट के अंदर इनफाइनाइट जैसी टर्म्स अगर आना शुरू हो लिमिट्स में तो ये इम्प्रॉपर है, और अगर यहाँ पर लिमिट इनफाइनाइट ना होके कोई नंबर है तो वहां पर वो प्रॉपर लिमिट की फॉर्म में माना जाता है, ठीक है। E raise to power minus x, यहाँ पर एक एक्सपोनेंशियल फंक्शन हम यूज करेंगे, x to power n minus one into d x, ठीक है। यहाँ पर n जो है और x की कुछ कंडीशन है जो हमें ध्यान रखनी है, which is which is convergent. आप इस बात को समझें, मैं इसको रिपीट कर दूंगा, कन्वर्जेंट या कन्वर्जेंट का मतलब आप लोग नहीं जानते हैं क्योंकि फर्स्ट ईयर में कन्वर्जेंट का कोई नाम आता नहीं है, मैं बता देता हूँ। Is convergent, first I take complete definition for x greater than zero. Convergent का मतलब है कि हम इसे, ये डिफाइन करता है, परिभाषित होता है ग्रेटर देन जीरो के लिए। अगर ग्रेटर देन नहीं है तो ये डिफाइन नहीं होगा, परिभाषित नहीं होगा, ये डिफाइन नहीं होगा, इसको कहते हैं कन्वर्जेंट। कन्वर्जेंट का मतलब है कि फंक्शन डिफाइन होना चाहिए, परिभाषित होना चाहिए, ये कहने का मतलब है। तो x का ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, साथ में n n is a positive a positive number, जरूरी नहीं पॉजिटिव हो, हो सकता है इंटीग्रल हो, नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों आ सकते हैं इसमें, और फ्रैक्शनल, और फ्रैक्शनल यानी डिवाइड के अंदर, और फ्रैक्शनल यानी कि फ्रैक्शन का था डिवाइड के अंदर, one by two, three by two, four by two divide में, यानी कि पॉजिटिव के अलावा ये भी कंडीशन हो सकती है। ये आपको ध्यान रख के चलना है कि वो पॉजिटिव भी हो सकता है, इंटीग्रल फॉर्म भी हो सकता है, फ्रैक्शनल भी हो सकता है, मतलब इसमें सारे नंबर्स यूज हो रहे हैं, इमेजिनरी नंबर यूज नहीं होगा, बाकी मैक्सिमम नंबर हम यहाँ पर यूज कर पा रहे हैं। जब हम क्वेश्चन करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ पर मैं कौन कौन से नंबर यूज कर रहा हूँ, ठीक है। लेकिन आपको पिछली डेफिनेशन से एक चीज और याद होगी, जरा लिख रहा हूँ ध्यान से देखो। This integral, this integral integral is also called या also known, also called second सेकंड आइलेरियन, ठीक है ना। जस्ट अ मिनट, पहला वाला जो था वो Beta जो था वो फर्स्ट आइलेरियन था, ये सेकंड आइलेरियन इंटीग्रल भी कहलाता है, ठीक है। ये थोड़ा ध्यान रख के चलना है आपको कि यहाँ पर फर्स्ट आइलेरियन इंटीग्रल का मतलब है Beta फंक्शन और सेकंड आइलेरियन इंटीग्रल को हम यहाँ पर गामा भी गामा को बोलते हैं। तो वैसे इसका कोई इतना यूटिलाइजेशन नहीं है, लेकिन हाँ भाई गामा फंक्शन को ये कहा जा सकता है, इसको अदर डेफिनेशन में इसको इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो अब ध्यान रखें Beta जो होगा वो फर्स्ट आइलर इंटीग्रल होगा, जबकि गामा जो फंक्शन जो हम यूज कर रहे हैं वो आपका सेकंड आइलर इंटीग्रल होगा। तो this is the definition. इस डेफिनेशन को आप यूज करेंगे। गामा का सिंबल इस तरह से होगा, इसे रूट नहीं बनाना है, जीरो टू इन्फिनिटी लिमिट होगी, ई इसके अंदर आएगा, एक्स इसमें आएगा, डी एक्स यहाँ पर आएगा, ठीक है। इसकी हेल्प से हम आगे की प्रॉपर्टीज करेंगे, उन प्रॉपर्टीज के अंदर Beta फंक्शन का भी यूज होगा और उन दोनों को मिलाने के बाद हम एक कॉम्बिनेशन बनाएंगे Beta और गामा का, और उनकी हेल्प से जो नए फॉर्मूले आएंगे उन फॉर्मूलों की हेल्प से हम डिफरेंट टाइप की इंटीग्रेशंस कंप्लीट करेंगे, ठीक है। अब बात करते हैं प्रॉपर्टी की, बट डेफिनेशन यही है, डेफिनेशन आपको यही यूज करनी है जो मैं यहाँ पर, मैं इसको थोड़ा सा डार्क कर देता हूँ, आप लोगों को पता रहे कि मैं इसी डेफिनेशन में वर्क करूँगा। Just a minute, मैंने Beta में भी यही किया था कि एक डेफिनेशन की हेल्प से कितने क्वेश्चन कर दिए थे, आपको पता है, यहाँ पर भी ऐसा ही होगा, ठीक है। तो I am using this definition. कुछ प्रॉपर्टीज हैं, उन प्रॉपर्टीज को हम यहाँ डिस्कस करेंगे और वो प्रॉपर्टीज जितनी भी आप निकालेंगे वो एक तरीके से बेसिक है, उसकी हेल्प से हम बहुत सारे क्वेश्चंस को आसानी से कर पाएंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट टॉपिक आपका है, next topic properties. Without definition एक भी प्रॉपर्टी आप सोल्व नहीं कर सकते। Properties of gamma, properties of gamma function, gamma function, ठीक है। बेसिक सीखिए, बहुत मजा आएगा। एक बार सीखने के बाद काफी इंटरेस्टिंग टॉपिक इसके अंदर कवर होते हैं। तो इसके अंदर जो फर्स्ट आपका प्रॉपर्टी वन है, मैं पी वन पी टू से इसको शो करूंगा, इसलिए आपको आसानी से समझ में आ जाए। तो प्रॉपर्टी नंबर हम वन की बात कर रहे हैं, पी वन, ठीक है। प्रॉपर्टी वन के अकॉर्डिंग मैं उसको एक तरीके से प्रूफ की फॉर्म में लूंगा। शो that, एक क्वेश्चन की तरह मान लीजिए, इसे क्वेश्चन आता है, show that gamma one is equal to one होता है।
I again repeating, gamma one की वैल्यू हमेशा वन होती है। जैसे फैक्टर वन की वैल्यू वन होती है ना, गामा में अगर वन रखा जाए तो उसकी वैल्यू हमेशा क्या होगी, वन होगी। तो हम एक एक करके इस तरह की प्रॉपर्टीज, एक इस तरह के फॉर्मूले हम निकालेंगे जो कि आपकी यूजफुल हैं। तो सॉल्यूशन देखिए इसका कैसे निकालते हैं, लेकिन ओवरऑल जो रोल है वो है डेफिनेशन का। तो समझना, डेफिनेशन से बहुत आसानी से इसको हम कर सकते हैं। By definition by definition of gamma function, क्या डेफिनेशन थी? डेफिनेशन थी gamma n is equal to zero to infinity e raise to power minus x x to power n minus one d x. यहाँ पर x की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो होगी, उसके लिए कन्वर्जेंट है मतलब डिफाइन है, वो होना कंपलसरी है। ठीक है, अब क्वेश्चन के अंदर आप देखें तो क्वेश्चन बहुत इजीली कर सकते हैं आप। ये देखिए गामा में क्या आ रहा है, वन आ रहा है, तो एक काम कीजिए एन की जगह यहाँ वन रख दीजिए, आपको कहीं ना कहीं आंसर तो मिलेगा। तो आप इसमें वैल्यू पुट करेंगे, पुटिंग या substituting n is equal to one. जब आप वन पुट करते हैं तो ये हो जाएगा gamma one zero to infinity e raise to power minus x x to power one minus one d x. ठीक है ना, एन की जगह वन पुट किया है मैंने। I am putting value n equal to one in from इस जगह पे देखिए एंड this side, यहाँ पर वैल्यू पुट करते हैं राइट और लेफ्ट के अंदर। ठीक है, अब zero to infinity, minute, zero to infinity e raise to power minus x x to power zero into d x. आपको पता है कि x to power zero जो होगा वो वन होता है, ठीक है, पता होना चाहिए आपको। तो zero to infinity e raise to power minus x d x. अब और भी बेसिक हैं जो मुझे आप लोगों से डिस्कस करना है इस क्वेश्चन को आगे बढ़ाने से पहले, आ, या मैं इसको एक बार दोबारा से रिपीट कर देता हूँ, साथ में कुछ टॉपिक कुछ डेफिनेशंस को हम यहाँ पर कंटिन्यू करेंगे जिससे कि आप वो चीज़ आपको क्लियरली समझ में आए। तो प्लीज़ एक बार रुकें आप। हाँ जी, तो यहाँ पर आप देखें, कुछ कंसेप्ट आप लोगों के साथ मैं शेयर करूंगा जिससे कि आपको आगे क्वेश्चन करने में प्रॉब्लम नहीं है। पहली बात तो ये है कि जो x to power zero है आप जानते हैं वो वन हो गया, जो तो आपको पता है ही। ई एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, e raise to power infinity हमेशा इन्फिनिटी ही होता है, और e raise to power minus infinity हमेशा क्या होगा, जीरो होगा। ठीक है, और इसको आप ऐसे भी समझ सकते हैं, सॉरी मैंने गलती करी यहाँ पर, इसकी वैल्यू इन्फिनिटी होगी, e raise to power infinity infinity होगा, e raise to power minus infinity zero होता है। आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि अगर one upon e raise to power infinity अगर लिखा हो तो हम उसको लिख सकते हैं इन्फिनिटी और इसको हम लिख सकते हैं जीरो। ठीक है, तो अगर मैं इसको कंटिन्यू करूं, अगर मैं इस पावर को ऊपर की तरफ लेके जाऊं तो ये e raise to power minus infinity बन जाता है, which is known as zero. ठीक है, ये हमें पता होना चाहिए। तो ये कंडीशंस हैं जो ध्यान रखनी है आपको, first condition, second condition, third condition. इसकी हेल्प से आप आगे का क्वेश्चन बहुत आसानी से कर पाएंगे। अब मुझे इसका इंटीग्रेशन करना है। ठीक है, zero to infinity integration directly कर लेते हैं। E raise to power minus x का integration e raise to power minus x, negative term आती है negative one, zero to infinity, क्योंकि ई की पावर का तो e raise to power x ही होता है। माइनस को आप बाहर कीजिए, e raise to power minus x zero to infinity, solve करेंगे, minus e raise to power minus infinity minus e raise to power minus zero, वैसे भी e raise to power zero भी वन ही होता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि e raise to power minus infinity यहाँ पर जीरो हो जाएगा, यहाँ पर वन हो जाएगा। ई की पावर जीरो है ना, इसकी वैल्यू तो वैसे माइनस हो चाहे प्लस हो, इसकी वैल्यू तो वन ही होगी, कोई फर्क नहीं पड़ता इस चीज़ से। ठीक है, तो यहाँ पर आप इसको लिख सकते हैं वन, क्योंकि नेगेटिव बाहर आ रहा है, तो ओवरऑल इसकी वैल्यू आपकी क्या होगी, वन होगी। तो हम कुल मिला के लिख सकते हैं कि गामा वन की जो वैल्यू होती है, गामा वन की जो वैल्यू होगी वो वन होगी। This is a property जो हमें ध्यान रख के चलनी है, इजीली इसको समझ सकते हैं ना। तो ये प्रॉपर्टी हम यहाँ पर लगा सकते हैं। अब एक प्रॉपर्टी और हम डिस्कस करेंगे, ठीक है, ये इजीली आपको समझ में आ रहा है, कहीं प्रॉब्लम नहीं है।
Property number two, property number two, property two जो है वो है n gamma गा, gamma n plus one is equal to n gamma n, यानी कि इसको हम ऐसा लिख सकते हैं, गामा एन प्लस वन को एन गामा एन लिख सकते हैं। प्रॉपर्टी थ्री भी इसी से रिलेटेड है क्योंकि दोनों को हम एक साथ ही करेंगे। प्रॉपर्टी नंबर थ्री की हम अगर बात करें तो गामा एन प्लस वन जो अभी यहाँ दिखाई दे रहा है उसको हम लिख सकते हैं फैक्टोरियल एन, फैक्टोरियल एन या फैक्टोरियल को हम कुछ लोग ऐसे भी लिखते हैं। अच्छा, यहाँ पर जो एन की वैल्यू है वो आप यूज करेंगे one two three and so on, ठीक है, ये यूज करते हैं। ये दो प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी को मिला के सिंपल अगर मैं बात करूं इसकी तो गामा एन प्लस वन को हम लिख सकते हैं n gamma n is equal to factorial n is equal to factorial n, ये हम लिख सकते हैं। इसको प्रूफ करेंगे हम एग्जाम्पल के तौर पर। मैं आपको प्रूफ करने से पहले एक एग्जाम्पल मैं आपको बता दूं। जैसे मान लीजिए मुझे एन प्लस वन का मतलब ये हो गया, जैसे मान लीजिए यहाँ पर मैंने लिया फाइव ले लिया, गामा फाइव की वैल्यू निकालनी है। अब गामा फाइव का मतलब यहाँ पर क्लियर है क्योंकि आप इन दोनों को देखिए, यहाँ देखिए, यहाँ पर अगर हम देखें तो एन प्लस वन है, मतलब एक ज़्यादा है, एक प्लस वैल्यू है। यहाँ पर एन है तो यहाँ एन प्लस वन है, इसका मतलब अगर यहाँ पर फाइव होगा तो यहाँ फोर होगा क्योंकि एक वैल्यू कम लिखनी है, ठीक है ना। आप इस चीज़ को समझें कि यहाँ पर अगर फाइव एन प्लस वन है तो ऑब्वियसली जैसे पाँच है तो ऑब्वियसली यहाँ पर आपके चार आएगा, फोर आएगा, ये आपको थोड़ा समझना पड़ेगा। इसी तरह से अगर मैं बोलूँ फैक्टोरियल थ्री की वैल्यू, गामा थ्री की वैल्यू बात करूँ तो इसको हम फैक्टोरियल टू बोलेंगे क्योंकि हमेशा ये एक दूसरे एक से क्या होता है, एक कम होता है। तो आप फैक्टोरियल फोर की वैल्यू आपने निकाली four into three into two into one, आप आसानी से इसको सोल्व कर सकते हैं, ये ट्वेंटी फोर होता है। इसी तरह से इसको हम सोल्व करें तो टू इंटू वन होता है जिसको हम टू लिखते हैं। यानी गामा की वैल्यू को आप इस तरह से शो कर सकते हैं। सिमिलरली अगर मुझे निकालना है गा, गामा फोर की वैल्यू निकालनी है तो ऑब्वियसली ये फैक्टोरियल थ्री के इक्वल होगा। इसको हम ले सकते हैं three into two into one that is six, ठीक है। तो ये कंडीशंस हैं इन दोनों प्रॉपर्टीज को, इसके अलावा बहुत सारी प्रॉपर्टीज अभी अवेलेबल हैं, इन सारी प्रॉपर्टीज को हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर डिस्कस करेंगे। और ये बेसिक फंडामेंटल है जो मैंने आप लोगों से शेयर किया है, और ये जो थ्योरम्स, ये जो दोनों प्रॉपर्टीज है उनको हम नेक्स्ट लेक्चर में with help of definition of gamma function में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आपको और अच्छी तरह से चीज़ समझ में आएगी, लेकिन बी कंटिन्यू, तभी आप इन क्वेश्चंस को कर पाएंगे। Okay, thank you.